Hello everyone, very good morning to all of you. मैं Dr.Bijesh Ranjan आप लोग का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल KBC WIN पे। दोस्तों 8 March है, तो आज दो महत्वपूर्ण दिन है। पहला, happy Holi to all of you, अच्छे तरह से और सेफ होली मनाइएगा। और दूसरा, हमारी सारी माताओं और बहनों को हैप्पी वीमेंस डे, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो दोस्तों 8 March है, चलिए आ जाइए सोनी लीव ऐप पे। आज 8 March के लिए भी हम लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन नाउ को क्लिक कर दीजिए। आज क्वेश्चन नंबर 7, Day-7 है, तो चलिए क्लिक here to register को क्लिक कर लीजिए। आज का क्वेश्चन है, US president Joe Biden said 1 million jobs will be created in America due to which Indian companies deal with Boeing. तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, जो यूएस प्रेसिडेंट है जिन्होंने बोला है कि 1 मिलियन जॉब्स क्रिएट होगा, 1 मिलियन यानी 10 लाख जॉब क्रिएट होगा अमेरिका में, उस किस कंपनी की वजह से। तो दोस्तों जिनको आंसर चाहिए मैं उनको बता दूं, ये चारों जो कंपनी है सब एयरलाइंस कंपनी है और एयर इंडिया ने डील किया है, जिसके वजह से अमेरिका के प्रेसिडेंट ने बोला कि 10 लाख मिलियन जॉब क्रिएट होंगे। ये डील पिछले महीने हुई थी, तो जिनको आंसर चाहिए उनको मैंने आंसर दे दिया, लेकिन मैं कुछ डील के बारे में बता देता हूँ, तो इससे क्या होगा, नॉलेज होगा, आपको पता होगा। इस तरह के क्वेश्चन केबीसी और Kon Honaar Crorepati में आ सकते हैं। तो डील किया था पिछले महीने, सिर्फ अमेरिका ने नहीं, फ्रांस ने भी और इंग्लैंड ने भी यही बात बोली थी कि इस डील से हमारे यहाँ एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, मतलब जॉब क्रिएट होगा। तो वो डील क्या थी, डील डील ये थी कि एयर इंडिया ने <coughs> सॉरी एयर इंडिया ने अपना विस्तार करने के लिए अमेरिका के बोइंग से 220 प्लेन और फ्रांस के एयरबस से ढाई सौ, ढाई सौ प्लेन खरीदने की योजना बनाई है। योजना क्या डील की है, ये करीब 85 अरब डॉलर का डील है। इसमें एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री है ऋषि सुनक, उन्होंने क्यों खुशी जताई। तो जो ये, उम, प्लेन है ना एयरबस वगैरह, इसमें क्या है कंपनी, ये प्लेन में रोल, रॉल्स रॉयस का इंजन लगाते हैं और वो कंपनी इंग्लैंड में है। तो जितनी भी प्लेन आएगी उसमें रॉल्स रॉयस की इंजन लगेगी, तो इससे उनके यहाँ भी इंग्लैंड में भी जॉब बढ़ेगा। तो ये तीनों कंट्री, इंडिया तो खुश है ही, उनकी डील हो गई इतनी बड़ी, उनका विस्तार होगा। अमेरिका खुश है, उनके यहाँ भी एम्प्लॉयमेंट और जॉब मिलेगा। फ्रांस भी, साथ में ऋषि सुनक इंग्लैंड भी। तो इस क्वेश्चन का आंसर एयर इंडिया। और ये डील ढाई सौ विमान खरीदा जाएगा एयरबस से, 220 विमान बोइंग से, टोटल 470 बस प्लेन की बात हुई है, डील हुई है। लेकिन ये डील आगे भी बढ़ सकता है, बताया जा रहा है। बाद में न्यूज आया था कि करीब चार सौ सत्तर, चार सौ के आसपास और प्लेन खरीदा जा सकता है। तो ये डील बहुत बड़ी है। कहा जाता है कि एयर इंडस्ट्री के मतलब जो एयरलाइंस इंडस्ट्री है वो उसके हिस्ट्री में ही सबसे बड़ा डील है। तो ये था इस क्वेश्चन का आज का नॉलेज। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। Thank you very much.